नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस न्यू वीडियो में। इस वीडियो के थ्रू हम लोग जीके के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं, जो कि आपके सारे एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो बिना किसी देरी के। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, deficiency of vitamin D in children cause. Deficiency of vitamin D in children cause, vitamin D की कमी से बच्चों में कौन सी बीमारी हो सकती है? ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, रिकेट्स। ठीक है, अब यहाँ पे ये जो तीन नेम है मैं आपको बता देता हूँ। नाइट ब्लाइंडनेस किसके कारण होता है? विटामिन ए की कमी के कारण। एनीमिया और स्कर्वी, ये दोनों भी आपको मैं बता देता हूँ। स्कर्वी होता है विटामिन सी की कमी के कारण और एनीमिया जो है वो विटामिन बी सिक्स। ठीक है, आप लिख लो इसको। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which is the best source of vitamin E? Which is the best source of vitamin E? Option C almond. Next आपका, who is the chairman of drafting commission? Who is the chairman of drafting commission? Option B B R Ambedkar, जिन्हें फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन भी कहा जाता है। तो ये कब बने थे चेयरमैन? 1947, 29 अगस्त। ठीक है, 29 अगस्त 1947, याद रखना। नेक्स्ट है, the concept of single citizenship taken from which country? The concept of single citizenship taken from which country? देखिए, सिंगल सिटीजनशिप का मतलब होता है चाहे वो कोई भी भारतीय हो, चाहे वो 28 राज्यों में से किसी भी राज्य में उसका जन्म हुआ हो, वो इंडियन ही कहलाएगा। इसको हम लोग सिंगल सिटीजनशिप कहते हैं, मतलब सबको एक तरह का अधिकार दिया जाता है। तो ये लिया गया था England, UK, United Kingdom. Next है, total number of high courts in India. बताना आपको भारत में कुल कितने हाई कोर्ट्स हैं? Option B, total 25 high courts हैं। Which country is largest producer of rice? Which country is largest producer of rice? यहाँ पे कंट्री की बात हो रही है तो इंडिया का कौन सा स्टेट जो हाईएस्ट प्रोड्यूसर है, मतलब लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है राइस का, तो मैं आपको बता देता हूँ वेस्ट बंगाल। डब्ल्यू बी लिख देता हूँ, आप समझ जाना, वेस्ट बंगाल। और यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन सी चाइना, उसके बाद हमारा भारत देश। नेक्स्ट है आपका, finance commission is appointed under which article? Finance commission is appointed under which article?
तो ये होगा आपका ऑप्शन ए आर्टिकल 280। Who is the first speaker of Lok Sabha? ये क्वेश्चन मैंने आपको करवाया हुआ है, लेकिन फिर से ये क्वेश्चन आया तो आपको बताना है। ऑप्शन बी गणेश वासुदेव मावलंकर। और अगर सेकंड पूछ ले तो आपको याद रखना है एम ए अय्यंगर, और फर्स्ट वुमेन पूछ ले तो मीरा कुमार। क्लियर हो गया? चलिए अब आगे बढ़ते हैं। National science day celebrated on, national science day celebrated on, national science day हर साल 28 फरवरी को सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the author of unhappy India? Who is the author of unhappy India? Option C Lala Lajpat Rai. Who is the author of the race of my life? Who is the author of the race of my life? जिनको द फ्लाइंग सिख बोला जाता है, मिल्खा सिंह। नेक्स्ट है आपका front court is related to which game? Front court is related to which game? तो ये आपका रिलेटेड है बास्केटबॉल से। नेक्स्ट है Hurlingham polo stadium is located in which country? Hurlingham polo stadium is located in which country? Important stadium है ये। ये है आपका UK, United Kingdom. Melbourne cricket stadium is located in which country? Melbourne cricket stadium is located in which country? I think इसका आंसर बहुत लोगों को पता होगा। Option D Australia. Shikha Tandon is famous player related to which game? Shikha Tandon is famous player related to which game? तो ये देखिए शिखा टंडन कहाँ की है, मैं आपको बता देता हूँ, ये हमारे भारत की हैं। अब आप बताओ मुझे कौन से खेल से ये संबंधित है? ये संबंधित है स्विमिंग से। नेक्स्ट है Santosh trophy is associated with which sport? Santosh trophy is associated with which sport? ये भी एक इंपॉर्टेंट ट्रॉफी है। तो ये होगा आपका option C football. What is the national sport of Spain? What is the national sport of Spain? Spain की कैपिटल क्या होती है? मैड्रिड। अब मुझे कमेंट में स्पेन की करेंसी बता दो आप।
Bull fighting. Where is the headquarter of BARC? Where is the headquarter of BARC? यहाँ पे मैंने फुल फॉर्म लिख दिया है, Bhabha atomic research centre, Bhabha atomic research centre. Trombay एक जगह है, ट्रॉम्बे मुंबई में, वहीं पे है इसका हेडक्वार्टर। अगर ट्रॉम्बे आता है तो ठीक है, नहीं तो फिर आपको मुंबई कर देना है। Where is the headquarter of ISRO? Where is the headquarter of ISRO? ये रहा full form, Indian space research organisation, और इसका हेडक्वार्टर तो आप सबको पता होगा, Bangalore. Where is the headquarter of DRDO? Defence research development organisation. इसका हेडक्वार्टर है आपका न्यू दिल्ली में, और ये इस्टेब्लिश्ड हुआ आपका 1958 में। और इसका मोटो क्या है? A strength origin is an science Sanskrit. ठीक है, चलिए अब मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर, और हमारे चैनल पे न्यू हो आप तो सब्सक्राइब ज़रूर करके जाना।